हेलो व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब? आप देख रहे हैं Harsha Terrace garden. तो आज कुछ ऐसे रंग बिरंगी मैं कहूँगी पौधों के बारे में या पत्तियों के बारे में बात करने वाले हैं जो गर्मियों में हमारे टेरेस पर चार चाँद लगा देते हैं। यानी जहाँ गर्मियों में फूल तो खिलते हैं लेकिन कम खिलते हैं। अगर आपने ये पत्तियों वाले पौधे लगा दिए रंग बिरंगी पत्तियों वाले, तो गर्मी यानी विंटर में जो फूल होते हैं ना, गर्मी के ये सारी मैं पत्तियों वाले आज बता रही हूँ ना, बहुत प्यारे फूल हैं, सॉरी पौधे हैं, तो बहुत अच्छे हैं और बहुत सस्ते भी हैं। अगर आपने एक बार ये गार्डन में लगा दिए ना तो सालों साल चलते हैं और उसके बाद आपको ख़रीदने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती। तो सबसे पहला प्लांट है कोलियस। कोलियस मैं कहूँगी एक बार आप खरीदेंगे ना, दूसरी बार आपको ख़रीदने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती। तो आप उसके बाद दूसरा प्लांट बात करती हूँ इंडोर। अब आप इसको इंडोर कहें या आउटडोर कहें, मेरा एक इंडोर पड़ा है और ये कटिंग से लगा हुआ है आउटडोर। ये है कॉटन का प्लांट। कॉटन में आपको बहुत सारी वैरायटी मिल जाएगी। तीस से पचास रुपए के रेंज में हमारे यहाँ कॉटन का प्लांट मिल जाता है। मेरे पास तीन तरह के, एक लंबे पत्तों वाला, एक ये पत्तों वाला, एक दूसरा ग्रीन पत्ते वाला, जिसे कोस्ट कॉटन डस्क भी बोलते हैं। तो तीन प्लांट मेरे पास हैं। ये भी बहुत अच्छा लगता है। आप इसकी पत्तियाँ खुद देख सकते हैं। एक तो बड़े बड़े पत्ते, फिर उसमें ग्रीन, डार्क ग्रीन, येलो, उसके बाद लाइट ग्रीन, रेड, इतने कलर्स में आता है ना, इकट्ठा एक ही पत्ते में तीन चार कलर होते हैं। तो ये प्लांट भी आप एक बार ही लेके आएँगे। उसके बाद अगर इसकी बात नहीं करें तो कोई बात नहीं, बीस से तीस रुपये में मिल जाता है। वेरी गेट में कहूँगी बहुत बहुत सस्ता प्लांट है। मैंने तो ये प्लांट ख़रीदा भी नहीं है, बहुत सस्ता प्लांट है। ये मैं लेके आई थी रियो का प्लांट किसी गार्डन में से, छोटा सा मैंने पप लिया था, एक छोटा सा पप। दस से बारह मेरे पास गमले हैं, यानी तीन चार मेरे नीचे इंडोर भी पड़े हैं। ये छोटी छोटी सी कटिंग दिखा रही हूँ जो मैंने लगा लगाई हुई है। यानी छोटा सा अगर एक पप भी मिल जाए ना आपको कहीं अड़ोस पड़ोस में से गार्डन में, तो ये दस से पंद्रह साल क्या पचास साल भी चला जाएगा। यानी कभी भी ये जो आज प्लांट दिखा रही हूँ ना, एक बार ही आपको लेके आने हैं। तो एक मेरा ये प्लांट है, बहुत ही खूबसूरत है। आप इसकी पत्तियाँ देख सकते हैं, बहुत प्यारी है। आपको लगेगा इसकी पत्तियाँ ना मुड़ी हुई है तो कोई मरो रोग तो नहीं है, लेकिन ऐसा कोई नहीं है, इसमें कोई मरो रोग नहीं है। लेकिन एक चीज़ है कि इसमें कलर बहुत आता है, उसकी पत्तियाँ ऐसे ही मुड़ी हुई होती है। तो इस प्लांट का नाम है एक्लिफा प्लांट।
वैसे तो बहुत ही सुंदर और फुल गर्मी में, मैं कहूँगी जितनी ज़्यादा गर्मी होगी ना, उतने ही ज़्यादा इस पर पत्ते सुंदर और प्यारे और रंग बिरंगे होते हैं। और ये सारे मेरे प्लांट ऊपर टेरेस पर पड़े हैं। हाँ, मेरी ग्रीन नेट लगी हुई है। उसके बाद बात करते हैं अरेलिया प्लांट के बारे में। ये भी आपको सिर्फ एक बार में लेके आना है। इसमें दो कलर आते हैं, मैं आपको दिखाती हूँ। एक तो ये है, एक ये देखिए मैं दिखा रही हूँ आपको, बहुत सारी इसकी कटिंग लगाई है अरेलिया प्लांट की। दूसरा मैं आपको कलर दिखाती हूँ। सिर्फ मैंने सरकारी नर्सरी में से ये मैंने पाँच पाँच रुपए में एक ये मैं आपको दिखा रही हूँ, देख रहे हैं ना, ये कटिंग साइड में लगी हुई है। इसके बिल्कुल प्लेन होंगे और इसके देखिए वेरिकेड है, यानी दो कलर हैं, बिल्कुल क्रीम कलर का और ग्रीन कलर का शेड है। छोटी सी छोटी कटिंग है ना, विंटर सॉरी बारिश में ही लगा देंगे ना मानसून में, तो बहुत बहुत इजी लग जाती है। एक हफ्ते के अंदर ये सारी कटिंग आप बारिश में लगा दीजिए। हाँ, अभी गर्मी है तो शायद ये कटिंग नहीं लगेगी, लेकिन अगर ये प्लांट आप लेके लेने जाएंगे ना तो ज़्यादा से ज़्यादा तीस या पैंतीस रुपये में आ जाता है। मैंने सरकारी नर्सरी में पाँच रुपये लिया है। उसके बाद है डेसीना। इसकी तो मैं कहूँगी इतनी सारी वैरायटी मिलती है, एक से बढ़कर एक कलर मिलता है, बहुत ही प्यारा लगता है। जितना छोटा गमला उतना छोटा पौधा, जितना भरा गमला उतना ही मतलब पौधा भरा होता है। इतने सारे पप्स निकालता है ना, हर साल बारिश में मैं तीन चार प्लांट बनाती हूँ। ये भी मेरे पास अब बहुत हो चुके हैं, यानी बिल्कुल पचास रुपए में मैंने एक प्लांट लिए थे, ये बारह से तेरह प्लांट मैंने गमले बना के रखे हैं। मैं क्या करती हूँ, हर प्लांट को इकट्ठा नहीं रखती हूँ, थोड़े कहाँ थोड़े कहाँ थोड़े कहाँ, यानी मैं कहूँगी हर तरह हमारा ना टेरेस जो है ना कलरफुल लगना चाहिए। ऐसा नहीं एक ही जगह सारे कलरफुल लगा लिए। छोटा सा छोटा अगर पप्स कहाँ से मिल जाए ना, या कटिंग हो तो वो तो ना अभी कटिंग नहीं लगेगी, लेकिन छोटा सा भी प्लांट होगा ना तीस से पचास रुपए के रेंज में बिल्कुल आपको मिल जाएगा। इसके मैं पप्स से प्लांट तैयार हुए प्लांट बिल्कुल आगे जाकर दिखाऊंगी। और एक मैं ये दिखा दूँ, एक लिफा की एक ये वैरायटी है, एक पहले मैंने आपको दिखाई थी, एक ये, ये भी बहुत अच्छा है। हर जितने भी प्लांट है ना, मुझे एक चीज़ पसंद है, सबकी मैं कटिंग लगाती हूँ बारिश में सबकी। इसके मेरे पास चार पौधे हो गए हैं और कटिंग इतनी इजी टू ग्रो है। हाँ, इसमें एक प्रॉब्लम होती है, गर्मी में इसमें कीड़े वगैरह लग जाते हैं। आप पत्ते देखिए कैसे मस्त लग रहे हैं, बिल्कुल दो शेड में, किसी में एक शेड है, किसी में दो शेड है, एक तो कहीं कभी-कभी बिल्कुल रेड हो जाता है। यानी फुल गर्मी, तेज इतनी गर्मी में जहाँ पर अप्रैल का महीना चालू है, आप इनकी ग्रोथ देखिए। ये सारे मैं प्लांट्स आपको दिखा रही हूँ ना, सारे के सारे मेरे डेसीना के, अरे अरेलिया के प्लांट सारे मैंने कटिंग से ग्रो किए हुए हैं।
मैंने एक एक नर्सरी से, कभी सरकारी नर्सरी में, कभी प्राइवेट नर्सरी जो आती है तो कभी पाँच रुपये का लिया तो कभी पचास का, कभी सौ का, लेकिन लिया सिर्फ़ एक बार है। उसके बाद मैंने बहुत सारी कटिंग बनाई है, यानी कटिंग लगा लगा कर मैंने बहुत सारे प्लांट तैयार किए हैं। तो चलिए ये दिखा दूँ, मैं छोटे से गमले में भी मैंने बोला था ना ये चला जाता है डेसीना, कितना छोटा सा ये कलर का एक डब्बा था। मैंने ये बारिश में इसके पप तो छोटे से इतने दो तीन पत्ते थे, उसमें पप तो दे तो मैंने डाल दिए थे। थोड़ा सा ये गर्मी में जहाँ ये रखा हुआ है ना, थोड़ी ज़्यादा गर्मी है तो यहाँ पर इसके पत्ते झुलस गए। लेकिन ऐसा नहीं कि ये सिर्फ इंडोर चलता है। ये देखिए इसमें साइड में स्वीट एलेसम भी लगा हुआ था, जो बिल्कुल इसका तो टाइम चला गया। तो छोटे छोटे गमलों में भी आप इसको लगा सकते हैं। तो सा, साथ में इसकी भी मैं दिखा दूँ। ये देखिए एक चीज़ मैं आपको दिखा रही हूँ, वैसे तो ये रंगीन है इसको नहीं कहेंगे, लेकिन पत्तियाँ बहुत सुंदर आती हैं इस प्लांट में। कितना प्यारा प्लांट है देखिए। एक चीज़ दिखा दूँ, ये अरेलिया प्लांट में लगा हुआ है, ये भी मेरा कटिंग से लगा हुआ है, बहुत कटिंग लगी हुई है। तो ये प्लांट भी अगर चाहें ना तो छोटा सा छोटा पप होगा ना वो भी लग जाएगा। ज़्यादा से ज़्यादा बीस से पच्चीस रुपये में ये प्लांट मिल जाएगा। फ़िलहाल इसका मुझे नाम नहीं याद आ रहा है, लेकिन एक चीज़ दिखा रही हूँ कि इसकी है ना ऐसे ब्रांच जो है ना लटकती है, ऊपर लटकता हुआ बहुत प्यारा लगता है। तो इसकी ब्रांच गिर गई थी, तो वहीं अपने आप एक प्लांट इसकी ग्रोथ हो गई है। लेकिन क्योंकि बहुत तेज़ गर्मी है तो फ़िलहाल अभी मैं इसको रहने दूँगी और अब इसको मानसून में मैं अलग करके और अपने गमले बनाऊँगी। तो चलिए लास्ट में एक मेरा सबसे फेवरेट और प्यारा और बहुत ही मैं कहूँगी हार्डी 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 प्लांट है, वो है पर्पल हार्ट। अगर ये प्लांट लेके आए ना तो आप खुद कहोगे प्लीज़ आप मेरे घर से निकलो, ये नहीं निकलेगा। हर जगह जहाँ भी इसका ये देखिए कहाँ लगा हुआ है, वेस्ट मटेरियल जो साइकिल का बच्चों का आता है ना, बास्केट आगे लगा होता है, उसमें लगा हुआ है। मस्त बीस से पच्चीस बोतलें कबार में, गमलों में, हर जगह में पर्पल हार्ट लगा हुआ है। छोटी सी ये देखिए दो पत्तियाँ भी अगर आपने लगा दी ना वो लग जाएगा, इतना इजी टू ग्रो है। अगर आप बिगनर हैं ना तो ये ज़रूर ट्राई कीजिए अगर आप पर्पल हार्ट अपने घर में लेके आने के लिए। तो आज के लिए इतना ही। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और हाँ सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। आज के लिए इतना ही, बाय फ्रेंड्स।